परसों जो इंसिडेंट हुआ है जिसमें हमारे फादर की अरेस्टिंग हुई है, वो बहुत प्लेन एंड सिंपल एक बात है, उसमें कोई बहुत घुमा फिरा के बात नहीं है कि पुलिस का जो रवैया पिछले सात आठ सालों में इस इलाके में हो गया है, जो पुलिस का मॉरल हाई करने वाले कुछ लोग हैं यहाँ पे, जिन्होंने गुंडागर्दी को बढ़ावा दिया है, अपने ज़ाती मफाद के लिए पब्लिक को पुलिस के हाथों छोड़ दिया है बिल्कुल। वही एक किस्सा परसों हुआ नई बस्ती में, जहाँ पे एक वहीं के एक लड़के को, एक रेजिडेंट को पुलिस ने बीट वालों ने रोक के और उसे हैरेस करना शुरू कर दिया बिना किसी वजह के। और जिसके लिए हमारे वालिद साहब वहाँ गए पूछताछ करने के, आवाज़ उठाने कि किस बात के लिए आप बच्चों को हैरेस कर रहे हैं दिन दोपहरी में, डेढ़ बजे का वाक़या था दोपहर का, कि क्या वजह है जो आप अच्छा खासे लड़कों को रोक के बिना वजह उनको हैरेस किया जा रहा है। और अब वो माहौल नहीं है, हम लोग ये बर्दाश्त नहीं करेंगे किसी तरह की भी जो जुल्म ज़्यादती आप लोग यहाँ करते आ रहे हैं। देखिए, पुलिस पब्लिक सर्वेंट है, जैसे हम हैं पब्लिक सर्वेंट, हमारा काम है सबका कि हम कौम की खिदमत करें, ना कि उन पर जुल्म ज़्यादती करें। अगर कहीं पे भी police law and order maintain करेगी या क्रिमिनल एक्टिविटीज़ के ख़िलाफ़ एक्शन लेगी, बिल्कुल हम खुद पुलिस को सपोर्ट करेंगे, लेकिन बिना वजह इलीगल एक्टिविटीज़ करना या जुल्म ज़्यादती को बढ़ावा देना, यहाँ के अवाम को हैरेस करना, उन्हें परेशान करना, दुकानदारों से हफ्ता ऐंठना या फिर समर सेवल के नाम पे पैसे ऐंठना, इस तरह की हरकतें अब इस इलाके में बर्दाश्त नहीं करी जाएंगी। इलेक्शन से पहले भी मैंने ये बात कही थी कि अगर हम जीतते हैं इंशाअल्लाह तो हमारा फोकस इस पर रहेगा, और इसी वजह से वही एक किस्सा हुआ जिस पर हमारे वालिद साहब वहाँ पहुँचे, उस पर ही पुलिस से फिर गहमा गहमी हुई, जिसकी वजह से पुलिस ने एक नई एफआईआर रजिस्टर कर दी, नया केस रजिस्टर कर दिया। दफ़ाएँ वही हैं पुरानी वाली, बट उन्होंने नया केस रजिस्टर किया कि हाथों हाथ अरेस्टिंग कर लें। और देखिए, अरेस्टिंग से अल्हम्दुलिल्लाह हमें किसी का डर खौफ तो है नहीं, अल्लाह से डरने वाले लोग हैं सिर्फ, और ना हमें अरेस्टिंग से कोई डर लगता है। हम कल अरेस्ट हुए थे इलेक्शन के दौरान, वो भी आवाम के लिए आवाज़ उठाई थी, आवाम को ख़रीदने की कोशिश करी गई थी। मैं उन बातों पे दोबारा नहीं जाना चाहती, लेकिन वो भी आवाम के लिए ही हमने आवाज़ उठाई थी, तब अरेस्ट हुए थे। जो आज वाक़या हुआ है परसों का, वो भी आवाम के लिए हम जो आवाज़ उठाई है उसके लिए, जुल्म ज़्यादती के ख़िलाफ़ जो आवाज़ उठाई है। और अगर कल फिर अरेस्ट होंगे तो हमें फ़र्क नहीं पड़ता, यहाँ की आवाम ने हमें जिस मोहब्बत और दुआ से नवाजा है, इस आवाम के लिए जान भी हाजिर है। अरेस्टिंग तो बहुत छोटी सी चीज़ है। बिल्कुल, देखिए, चाहे नेशनल लेवल या स्टेट लेवल पॉलिटिक्स की बात हो या जैसे भी, ये हमारे लिए तो बीजेपी के और आम आदमी पार्टी एक ही सिक्के के दो पहलू हैं, ये दोनों ए और बी टीम है। तो चाहे नेशनल लेवल पे आ जाइए या स्टेट लेवल पे आ जाइए, जब इन पार्टियों, आपको भी पता है किस तरह के एंटी मुस्लिम प्रोपेगेंडा ये पार्टीज़ फैलाती हैं, क्या चाहे वो मोदी जी हों चाहे वो केजरीवाल जी हों, और इन्हीं के जो नुमाइंदे यहाँ आए बैठे हुए हैं, उन्होंने किस तरह से यहाँ हशर ख़राब कर दिया, चाहे वो इलाके का हो चाहे वो जुल्म ज़्यादती को लेके हो। और पुलिस, देखिए, पुलिस वही बात है कि अगर पुलिस सही तरीके से काम करेगी तो हमें कोई मसला नहीं है, हम तो ख़ुद उन्हें सपोर्ट करेंगे, उनके साथ खड़े होंगे। लेकिन गलत काम, चाहे फिर वो पुलिस हो चाहे वो यहाँ के नुमाइंदे हों, कोई अथॉरिटी हो, कोई भी अगर कोई गलत काम करेगा या जुल्म ज़्यादती करेगा, उसके ख़िलाफ़ हम आवाज़ उठाएंगे हमेशा। जी आज कल पापा की कोर्ट में पेशी हुई थी और हमारी लीगल टीम लगी हुई है लॉयर्स की, वो लोग हैंडल कर रहे हैं इस केस को और इंशाअल्लाह जो भी है वो हो जाएगा। और उनकी गैर मौजूदगी में मैं खड़ी हूँ यहाँ, आवाम के साथ मैं खड़ी हूँ और मैं और मेरे वालिद साहब पहले भी खड़े थे, हमेशा आगे भी खड़े रहेंगे। हम जुल्म ज़्यादती नहीं होने देंगे इस इलाके में। ऐसा नहीं है कि सिर्फ इलेक्शन के दौरान हमने ये बातें करी हैं, हम आगे भी जब तक हैं तब तक हम यहाँ की आवाम के लिए खड़े हैं। बहुत पॉसिबिलिटी है। देखिए, हम अब मैं इन बातों पे आपको क्या बताऊं कि किसका पर्सनल वेंडेटा है या कौन ये पैसे खिलाने पे कर रहा है या किसी का ज़ाती मफाद है, इन बातों पे मैं कोई कमेंट नहीं करना चाहूँगी। हमारा फोकस सिर्फ ये है कि आवाम के ख़िलाफ़ अगर कोई भी गलत तरीके से किसी भी तरह की कोई हरकत होगी, हम हमेशा उसके लिए आवाज़ उठाएंगे, चाहे फिर वो पुलिस करे, चाहे वो नुमाइंदे, चाहे कोई भी करे। हमारा सिर्फ और सिर्फ फोकस ये है कि हम यहाँ के लोगों के साथ ज़्यादती नहीं होने देंगे।